नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि वृश्चिक राशि के जातकों के लिए शनि का ये राशि परिवर्तन कैसा रहेगा। कि अगर आपकी वृश्चिक राशि है तो अब तक वृश्चिक राशि से तीसरे घर में शनि का गोचर चल रहा था, लेकिन अब आपकी राशि से चौथे घर के अंदर शनि का गोचर चलेगा। और शास्त्र के अनुसार इसको कहा जाता है कि राशि से चौथे घर में गया हुआ शनि शनि की ढैया की शुरुआत कर देता है। यानी अब ढाई साल चंद्रमा से यानी आपकी राशि से चौथे घर के अंदर रहेंगे शनि। और इस शनि का गोचर आपके लिए कैसा रहेगा, क्योंकि आपको होगी शनि की ढैया। सत्रह जनवरी 2023 से शुरू होगी और अप्रैल 2025 तक लगभग ढाई वर्ष तक का समय आपकी राशि से चौथे घर में शनि का ढैया के रूप में रहेगा। तो क्या है इसका शुभ फल, क्या है इसका अशुभ फल, शनि कैसे फल देने वाले हैं आपको, क्योंकि शनि आपकी राशि से तीसरे और चौथे दो घर के मालिक हैं। यानी तीसरा घर टूर, ट्रैवलिंग, यात्रा, स्थान परिवर्तन, इनके लिए जाना जाता है। तो चौथा घर भूमि, जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, मन, मन का सुख, परिवार, परिवार की स्थिति, शांति, अशांति, माता, माता का स्वास्थ्य, ये सब चौथे घर से हमें देखे जाते हैं। सबसे पहली बात, जब तीसरे घर का मालिक चौथे घर में आता है, इसका मतलब कहीं ना कहीं ये उन लोगों के लिए अच्छा कॉम्बिनेशन होता है जो अपने घर परिवार से दूर रह रहे हैं, जो अपने घर से दूर रह रहे हैं, या जो लोग अपने जीवन में अपने परिवार से अलग हो गए हैं, उनका वापसी आने के संकेत को बनाता है ये शनि कि जब शनि आएगा तीसरे घर से निकलकर चौथे घर के अंदर, तो चौथे घर से संबंधित सुख मिलेंगे। यानी इस योग के लिए मैं कह सकता हूँ कि जो लोग विदेश में गए हुए हैं, वापस आना चाहते हैं, तो उनके लिए ये योग है। जो लोग जीवन में चाहते हैं कि हमारा खुद का अपना घर हो जाए, हम किराए पर रह रहे हैं, उनके लिए अच्छा योग है। यानी एक परिवर्तन स्थित योग। बहुत सारे जैसे कुछ महिलाएँ होती हैं जीवन में जिनको प्रॉब्लम चल रही है मैरिड लाइफ में, वो अपने ससुराल से अलग रह रही हैं, अपने हस्बैंड से अलग रह रही हैं, तो जब शनि यहाँ आएंगे तो अपने खुद के घर में आएंगे, यानी सुख स्थान में शनि का आना उनकी घर वापसी के संकेत देता है। अब कुछ शास्त्र ज्योतिष की माने कि वृश्चिक राशि जो होती है, वृश्चिक राशि में चंद्रमा जो है वो नीच का होता है। यानी ऐसे लोग स्वभाव से बहुत सोचने वाले भी होते हैं, भावुक भी होते हैं, किसी भी बात को गहराई तक सोचते हैं, क्योंकि ये जल तत्व राशि है। अब चंद्रमा से चौथे घर में शनि, अगर नॉर्मल तौर पर देखें तो चंद्र से चौथा शनि यानी चंद्रमा से चौथे घर में बैठा हुआ अशुभ ग्रह मन की अशांति देता है, मन के अंदर समस्या देता है, प्रॉब्लम देता है, पीड़ा देता है, मदर की हेल्थ को परेशान करता है, परिवार के अंदर अशांति का माहौल देता है। लेकिन अच्छी बात यहाँ यह है कि शनि यहाँ पर स्वराशि के होकर हैं, अपनी स्वराशि में है, मूल त्रिकोण राशि में है और शश नामक योग बनाते हैं। यानी ढैया होते हुए भी आपके जीवन में शनि की ये स्थिति एक अनुकूल है। इसमें आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है। ये शनि की ढैया आपके लिए नुकसानदायी नहीं है, ये शनि की ढैया आपके लिए फल देने वाली है। शनि शश योग बनाएंगे, राजनीति के लिए अच्छा है, जनता से जुड़े हुए कार्यों के लिए अच्छा है। इस दौरान शनि आपको भूमि, जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, सेल परचेज, ट्रांसपोर्ट, इनसे संबंधित कार्यों के लिए बहुत अच्छा है, इनसे संबंधित लाभ दिलाने के लिए बहुत अच्छा योग है। तो शनि की पोजीशन बहुत सुंदर होने वाली है आपके लिए, बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। ढैया शब्द से बिल्कुल ना घबराएं। शनि की तीसरी दृष्टि आती है छठे भाव पर, और छठे भाव में बैठा हुआ होगा 30 अक्टूबर तक राहु। तो सबसे पहले आपको वर्ष 2023 में बिना वजह के झगड़े झंझट से दूर रहना है। प्रॉपर्टी से संबंधित लेवा बेची बड़े ध्यान से करें, किसी प्रकार का झगड़ा झंझट या कोर्ट कचहरी विवाद ना हो जाए उसका ध्यान रखें। जब अक्टूबर के बाद राहु यहाँ से मेष राशि से निकल जाएंगे तो ये स्थिति जीवन में दर्शाएगी कि आपके हिम्मत को बढ़ाएगी, आपके साहस को बढ़ाएगी। कोर्ट कचहरी झगड़ा झंझट अगर चल रहा है किसी भी तरीके से तो उसको दूर कर देगी। शनि के दशम भाव पर दृष्टि कहलाती है कार्य क्षेत्र के लिए कही जाने वाली मेहनत, क्योंकि शनि है श्रम कारक, शनि है कर्म कारक, कि लगातार मेहनत कराएगा ये ग्रह और लगातार मेहनत से लाभ दिलाएगा ये ग्रह। शनि की जब दृष्टि वापस जाती है आपकी राशि के ऊपर तो इसका मतलब कहीं ना कहीं मन में बेचैनी तो होगी, क्योंकि वृश्चिक में चंद्रमा नीच होता है। जब शनि की दृष्टि उस पर होती है तो मन के अंदर कुछ ना कुछ तनाव चलता रहता है। बहुत बार ऐसा भी होगा कि जीवन में सब कुछ बढ़िया है, आप सोचेंगे यार सब कुछ तो अच्छा है, पैसा भी हैगा, वाहन भी हैगा, सब कुछ ठीक चल रहा, लेकिन फिर भी मन संतुष्ट नहीं है, फिर भी मन में समस्याएं बनी हुई हैं, वो इस ग्रह गोचर के कारण संभव हो सकती है। ऐसे लोगों को हनुमान जी का रोजाना ध्यान करना चाहिए और भगवान शिव का रोजाना ध्यान करना चाहिए, उनकी पूजा करनी चाहिए, शिवलिंग पर जल चढ़ाना चाहिए। ये आपके लिए लगातार पूजा पाठ है जो आपको करनी चाहिए। बाकी कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है आपको। शनि की ढैया होते हुए भी शनि आपके लिए शुभ फलकारी ही रहेंगे। नमस्कार।